हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन के अंतर्गत अध्ययन करेंगे भारतीय संविधान सभा एवं संविधान निर्माण की प्रक्रिया के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 1934 में पहली बार संविधान के गठन का विचार प्रस्तुत किया गया था, यानी भारतीयों की तरफ से सर्वप्रथम 1934 में। 1935 में कांग्रेस के द्वारा पहली बार संविधान सभा की आधिकारिक तौर पर मांग की गई थी। 1938 में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा घोषणा, जिसके अंतर्गत संविधान का निर्माण करना, वयस्क मताधिकार द्वारा चुनी गई संविधान सभा का प्रयोग करना। 1940 में इस मांग को अगस्त प्रस्ताव के रूप में स्वीकार किया गया। 1942 में क्रिप्स मिशन, जिसे मुस्लिम लीग ने अस्वीकार कर दिया था। कैबिनेट मिशन योजना। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत जो प्रस्ताव किए गए थे, फर्स्ट वन है संविधान सभा की कुल संख्या, सदस्यों की कुल संख्या थी जो वो थी तीन सौ नवासी, जिसमें दो सौ छियानवे ब्रिटिश प्रांत यानी ब्रिटिश भारत को और 93 देसी रियासतें। जनसंख्या के अनुपात में सीटें 10 लाख पर एक सीट आवंटित की गई। सीटों का निर्धारण तीन समुदाय, मुस्लिम, सिख एवं सामान्य जाति के अंतर्गत किया गया। समानुपातिक प्रतिनिधित्व तरीके से मतदान जिस तरह राष्ट्रपति का होता है उस तरह से मांग की गई। देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का चयन रियासतों के प्रमुखों के द्वारा किया गया। सदस्यों का चयन अप्रत्यक्ष रूप से प्रांतीय व्यवस्थापिका के सदस्यों द्वारा। संविधान सभा के चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में किए गए। संविधान सभा का चुनाव वयस्क मतदार मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं हुआ।
संविधान सभा की कार्यप्रणाली। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, जिसमें अस्थायी अध्यक्ष के रूप में सच्चिदानंद को चुना गया। फिर 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने और एच सी मुखर्जी और वी सी कृष्णमाचार्य उपाध्यक्ष बने। उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव पेश हुआ। इसमें कहा गया कि संविधान सभा स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य भारत को घोषित कर देगी। जो भारत में शामिल होंगे वे भारतीय संघ के हिस्सा होंगे। सीमाओं का निर्धारण संविधान सभा द्वारा होगा। शक्तियों का स्रोत भारत की जनता होगी। सभी लोगों को न्याय, राजनैतिक, सामाजिक एवं आर्थिक स्वतंत्रता एवं सुरक्षा, अवसर की समानता, विधि के समक्ष समानता, विचार एवं अभिव्यक्ति, विश्वास, भ्रमण, संगठन बनाने की स्वतंत्रता और लोक नैतिकता की स्थापना की जाएगी। एसटी, ओबीसी, एससी को सुरक्षा प्रदान की जाएगी। संघ की एकता और भू क्षेत्र, समुद्र और वायु क्षेत्र को वायु क्षेत्र की सुरक्षा प्रदान की जाएगी। प्राचीन भूमि को विश्व में उसका स्थान दिलवाया जाएगा। नेक्स्ट है भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में तीन परिवर्तन हुए। सभा पूरी तथा स्वयं प्रभु निकाय जो कोई भी संविधान बना सकेगी। संविधान के दो काम ही विधायिका भी दी गई। आम कानून लागू करना, संविधान बनाना। आम कानून लागू करने के अध्यक्ष जी वी मावलंकर और अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया।
मुस्लिम लीग के सदस्य पाकिस्तान में जो शामिल हुए, भारतीय संविधान से अलग हुए दो सौ निन्यानवे जिनकी संख्या थी उस समय। अन्य कार्य मई 1946 में, सॉरी, मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल की सदस्यता प्रदान की गई। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत एवं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति बने। अब देखते हैं भारतीय संविधान सभा की समितियाँ और उनके अध्यक्ष। बड़ी समितियाँ थी जो संघ शक्ति समिति, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू, संघीय संविधान समिति और राज्यों के लिए समिति, इन तीनों समिति के जो अध्यक्ष थे डॉक्टर वे थे जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है प्रक्रिया नियम समिति और संचालन समिति, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति, जो कि आप सभी लोग जानते हैं, इनके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट है प्रांतीय संविधान समिति, जिसके अध्यक्ष थे सरदार पटेल। मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों एवं जनजातियों तथा बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे सरदार पटेल। इसी के अंदर थी उप समितियां, जिनके अध्यक्ष इस प्रकार है। मौलिक अधिकार, जिसके अध्यक्ष थे जेपी कृपलानी। अल्पसंख्यक एच सी मुखर्जी को बनाया गया। उत्तर पूर्व सीमांत जनजातीय क्षेत्र असम को छोड़कर तथा आंशिक रूप से छोड़े गए क्षेत्र गोपीनाथ बरदोई को दिए गए। छोड़े गए आंशिक रूप से छोड़े गए क्षेत्र ए वी ठक्कर को। प्रारूप समिति। प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सात मेंबर के रूप में किया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Abdullah.
N Madhav Rao, B L Mishra Singh की जगह ली थी इन्होंने। टी टी कृष्णाचार्य, इन्होंने डी पी खैतान की जगह ली थी। उनतीस, सॉरी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रारूप पर दो सौ चौरासी लोगों ने हस्ताक्षर किए, जिसमें एक प्रस्तावना, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।